देखो म्याव म्याव क्या बड़ी आड़ीनर है तेरे लिए अब तो जरूर बजेगा पीटर का बैंड होक्यूलेस ममी तुम्हें कुछ नहीं होने देगी क्या आप अपनी बदमाश बिल्ली को बन नहीं रख सकती यह सही नहीं है मैं यहां अकेला सड रहा हूं और वो नीचे मस्ती का रहे है चोकलेट चोकलेट पुडिंग वाह कोई हैंडी को डिनर पर बुलाए ना बुलाए हैंडी को डिनर पर जाएगा बढ़िया को जा शुरू हैंडी बेटा अओ अओ ललू ना अच्छा कैसे बजाने लगा किसी ने तुम्हारे नोटेशन में गड़ बड़ की है पीटर वा क्या बात है आजा चुटकुराम आजा मेरे बेटी सौरी ये आखरी है हाँ मेरे दोनों बच्चे बहुत शांत है और उन्हें तो हर्क्यूलिस नौटी टॉग इसकी बदमाशी के लिए मैं आपसे माफी मागता हूं कोई बात नहीं मुझे नहीं बता था ये इतना उपर जम कर सकता है और मुझे भी नहीं बता था चलिए बाहर चलते हैं हम समाल करेना होगा अब शुरू होता है ओपरेशन आग लगाओ उन्हें ये अच्छा लगेगा हेंडरी तुम्हें तो अपने कमरे में होना चाहिए था मॉम मैं अंकल और अंटी से मिलना चाहता था चे हाव स्वीट हेंडरी क्या बात है पर मॉम आप इन्हें खरूस क्यों बुलाती है यह कितनी अच्छी है पीटा जाओ जल्दी से आंची के लिए जूस लेकर आओ अभी लाया मॉमा क्या तुम मुझे मारना चाहती हो मुझे माफ कर दीजिए मैं आपको वाश्रूम का रास्ता दिखाता हूं और तुम दोनों अपने कमरे में जाओ जरूर गुर्णेट अंकल आपसे मिलकर बहुत खोशी हुई मिर्ची चिप्स काफी दिनों बाद इने चकहूंगा तम है तो खा के दिखाओ मिलकरी तो थुँखू से हो गया और अब तक तुम यही पर क्यों खड़े हो अपने जल्दी क्या है हमने पीटर का पफार्मस तो देख लिया अब हेंडरी की बारी है क्यों हेंडरी तुम भी कुछ दिखाना चाहोगे अरे हां देखना है यह देखो मेरा कराटे कोशिश अच्छी थी चाहां पर मैं मैं ब्लाक बल्ट हूँ ताइक वान्टो में सोने जाओ हैंडरी कमान हरक्यूलीज काम पर लग जा मियाओ मियाओ मजा आगया बॉस बुर्बुर सर तो ख्लासी ने ले पाए क्योंकि किसी के पास हुमें कॉस्ट्यूम नहीं थी राल्फ तू अपना टाइम भी इसमत कर अच्छा देख अभी तू डर जाएगा ममी को स्कूल से फोन आया था कल स्विमिंग का एक्स्ट्रा क्लास है समझा क्या कल और स्विमिंग कॉंपिटिशन भी है और यह टाइम टाइम हो गया हैंड़ी आड बच गया आज सुमिंग क्लास है देख तो किसी को मत बोलना एंड्रीू अभी अभी अख्वेरियम से एक शार्क भाग गया है क्या शार्क? हाँ, इंसान खाने वाला खुमकार शार्क और वो इस तरफ आ रहा है तो सम्हाल कर रहना हेंड्री ने बोला चायद हमारे फूल में शार्क हो जगता है शार्क तो समंधर में रहते हैं उन्हें पूल का पानी पसंद नहीं है पानी पसंद नहीं लेकिन इसमें सुम करता हूं मैं हाँ, सही बोला यार सॉरी यार इस बार भी डर्ना भूल गया तुझे तो नानी याद दिलागे रहूंगा आज सुमे टाइप पे हूँ, सर चलो सब लोग पूल में उत्रो हेंडरी, आज फिर से कोई जोरी, सर, आज मैं सुमिंग नहीं कर बाऊँगा क्योंकि कोई बहाना नहीं चलेगा इस बार समझे और मुझे नहीं फर्क पड़ता कि अगर तुम्हें सर्दी, खासी, बुखार, पीट दर्द, सिर्दर्द, नाकादर या कहा का भी दर्द हो चलो चट्डी पहनो मैं तो पहना चाहता हूँ सर लेकिन बाद न्यूज है मैं अपनी चट्डी भूल गया पता था, एक्स्ट्र है मेरे पास ले लो ये सब कौन पहनेगा सर, मैं तो नहीं कहाना पहन लो अब मुझे पूरे पांच राउंज लगाने हैं, वो भी बिराट डूबे हेंडरी, पानी में उत्रो ये तो जर्पोग है सर और पानी से भी जरता है मैं नहीं दरता सड़े ली, मार्ग्रेट हाँ, मुझे पानी बसंद है, ये देख हेंडरी, तैरो जब तक तुम अपना 50 मीटर्स का टार्गेट पूरा नहीं करते तब तक तुम्हें मेडल नहीं मिलेगा हेंडरी के लिए एक स्पेशल मैडिल बनाना चाहिए जूपते हुए कबुतर के जैसा हाहा तु देख तु देख तु देख तु देख ये लो का चकर लगा लिए बहुत आसान, अब बाहर निकलू किया हेंड्री तुम्हें लगता है मैं अंदा हूँ एक्षिली कभी इसके बारे में सोचा नहीं ने का तेरो ठीक से तीन फीट वले साइड में जाओ और प्रैक्टिस करो तुम तब तक बाहर नहीं निकलोगे जब तक तुम फिफ्टी मीटर्स का टागेट पुराने करते तीन फीट? तीन फीट में भी कोई स्वंइग करता है क्या? क्या हुआ पचके? बचे तक समिंग सीखते में बहुत खुशी हो रही है ए दिखता नहीं है क्या? सारी मेरा ध्यान नहीं था मैं देख रहा था कोई कोई शार्क तो नहीं अप शार्क, आइडिया, फट्थे, अंड्रू, वो शार्क के बार में लेटिस न्यूज, वो तो ड्रेनेज पाइप में चला गया है, नहीं, हाँ, तो शायद वो उस पाइप से उदर कर यहीं कहीं आया हो, वो डीप पाले साइड में, नहीं, हाँ, किसी को बताना मत, सिर्फ विल मेम को बताएगा, तभी तो मेरा काम होगा ना, काम हो गया, हाँ, हाँ, हाँ क्या हुआ, कोई धैरता क्यों नहीं है, आज तो आपको मेडल स मिलने वाले हैं, हमें तेले ने नहीं है, और अगर शार्क ने खालिया तो, शार्क ने खाल लिया, अभी इस वक्त पूल में नहीं उत्रे तो में खुद सब को खा जाओंगा सच कहता हूँ, जाओ! मैं आज से बहुत साल आगे गया था अपने बेटे के बेटे के बेटे के से मिला वो इसी घर में रहता है और मेरी तरह हीरो दिखता है मतलब गंदा दिखता है क्या क्या बोला तुने? कुछ बहुत नहीं हैंडरी फ्यूचर में सब कुछ कैसा है बेकार मेरा मतलब बेकार सब बच्चे सिल सबजी खाते हैं और लड़के फ्रॉग पहनते हैं और बेबो बाबो बाबो बाशा में बोलते हैं अग बेबो अगभी सेकर्टी बाबर लो निल्योग बच्चों को बहुत होमक भी करना पड़ता है वाउ कितना मसा आएका मुझे भी फ्यूचर में जाना है हां पर पीटर तू मुझे नहीं रोग सकते हैं हैंडरी पर पीटर तू ऐसा नहीं जा सकता ललू सब हसेंगे तुछ पर तो क्या करूं यही रुख गुड़ अब लग रहा है तू फ्यूचर के लड़के जैसा और यह ले बीबो बाबो जूस पी इसे पीकर ही तू बीबो बाबो लाइमविज बोल पाएगा मैं तयार हूँ और याद रख ललू बाब निकलने से पहले एक से दस तक दिन लेना वरना कहीं का कहीं पहुंच आएगा तू समझ गया ओके गुड़ बाई लगता है मैं पोहुच गया अब आएगा असली मजा है एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आट, नो, दस लगता है मशियन ने काम नहीं किया एए एंडरी मेरा नाम है जौ महीं हूँ पीटर adjust तो आप वो मेरां कना कना कि ना उनकल की उनकल कर्फूicon पीटारंकल अपके एंसेम भाई हमें मुझे आपके बार में बताया थाता आपको लज्डों क्याता हैं हम फ्यूचर में ऐसे ही नमस्टे करते हैं वेलकम एक मिनिट रोको हनुनि ने कहा तब फ्यूचर में लड़के फ्रॉक पेहने हैं पहा तुम ने क्यों हाँ क्योंकि मैं लड़की हूँ हैं रुआजभी अपनी आपको लड़की नहीं कहेगा मतलब आ सच में फ्यूचर में ही हूँ और ये तो मेरे घर जैसा ही है हाँ आप पीटर म्यूजियम में है और आप यहाँ काफी फेमस भी है देखिए वहाँ आपका टैडी और आपका म्यूजिक बुक भी है आपने म्यूजिक में वर्ल्ड रेकॉर्ड भी तोड़ा है रियरली? प्लीज आप हमारे गार्डन में चलिए और उसकी शान बढ़ाईए ओ हाँ जरूर मॉमा को पीटर मुजियम के बार में बोलूगा तो वो कितनी खोश हो जाएंगी येस वाँ कितना सुन्दर है, सब कुछ पहले जैसे ही है पीटर ये क्यो कर रहे हो सुन्दर फ्रॉक है थांक यू नमस्कार आप बिरकुल अपनी ममी के ममी के ममी की तरह ही दिखती है हाँ वो तो है क्या सच में? हाँ शायद आपको मुझसे मिलकर बहुत अजीब लग रहा होगा ना हाँ हाँ तुम्हारी ये हालत हेंडरी ने की ना हाँ उसे के कारण मैं आज फ्यूचर में आया हूँ क्या फ्यूचर में? हाँ हाँ हुम कुछ पर हस रहे हो हाँ जल्डे खुल मुझे आदरान दो हेंडरी हाँ हाँ कैसे बसाया ललुका खुलो तर्वासा मैं अ कहां खुलो हाँ पॉक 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 ग्या हाँ हाँ खुप रहो नहीं हें ऐसे नहीं रुको में दिखा थो ऐसे करो दुम दौरा बीच में साहर जाओ पा, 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 पा मैं जली से सीडी के नीचे छुप जाता हूँ कहां तुमने छुप गए एंड्री शैतान रेबेका से नहीं बिलकुल नहीं मैंने आज तक सभी बीबी सिटर्स को भगाया है तू इस रेबेका को भी भगाऊंगा चले उसकी छुट्टी करते हैं हुआ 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 है है यह मेरे चुपने की जगा है एंड्री हेलो हमारे घर चोर गुसाया है जल्दी आओ बच्चा लोग तुम्हें डरने की जरुवत नहीं है हम अभी पहुंच जाएंगे वैसे वह दिखता कैसा है हो दस सच्वित लम्भी है इ ze से ढांत और अभी वो बैठकर टीन ही देख रही है बोटू पर वह बैका है वह है कोई चौर रही है आ कि अ लगता है पुलिस रिबेका को चो समझ कर पकड़ के ले गई है इसका मतला मैं चुपन चुपाई जीत का बेलकुल नहीं इतनी आसानी से नहीं जीत सकते बच्चों मैं चोर हूं क्यों दस फिट लंबी हूं क्यों हाथी जैसे दाथ है क्यों यह मेरा आइड़ नहीं था वैसे मेरे खेल्च साब काफे सुन्दर दिखती है चुप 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 जाओ सोने तुम्हारे पास पाथ सेकंड्स है एक बादार तुर तीन चौर पाच बैट से उतरने की सोचना भी मत वरना ऐसी मार पड़ेगी कि याद रखोगे यह कुछ ठीक नहीं हो रहा है किसी को पता चल गया कि रेवेका ने मुझे साथ बज़े ही सुला दिया तो मेरी इज़द का क्या होगा हेंड्री मैं हूं पीटर तुम सो गई क्या तुमने सोचा क्या करना है सोचा मतलब कि तुम हेंड्री हो हेंड्री और हेंड्री कभी हार कोई रेबेका डेका बेका हमसे हमारी आजादी नहीं चीन सकती हम में है दाम क्योंकि मैं हूँ हैंडरी और तुम हो पीटर मुझे लगते मुझे अपने कमरे में रहना चाहिए डाइफॉक मकड़ी यह तो बेकार सा खेलाना है और कुछ नहीं हाई रिया फट्टे क्या तुम्हे कुछ सोचा पीटर मुझे एक मकड़ी चाहिए मकड़ी कोई खास साइस वाली हाँ सबसे बड़ी सूपर अब मदद के लिए चिलाओ बचाओ वाँ वाँ बचाओ वरी गुट थैंक युए रुख बचाओ वाँ वाँ सूएक्यो नही अबिताग्तुम यि ये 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 ये